हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो इस WhatsApp नंबर पर मैसेज सेंड कर सकते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक कंप्लीट स्क्वायरिश शेप बनाती हुई नजर आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो काफी अच्छी लंबाई में इनकी फिंगर्स नजर आ रही हैं, और खासतौर पर अगर देखा जाए तो इनकी शनि फिंगर काफी अच्छी लेंथ में, शनि फिंगर का अच्छी लंबाई में होना नेटिव को डिसिप्लिन्ड बनाता है, हार्ड वर्किंग बनाता है। ऐसे व्यक्ति काफी मेहनती होते हैं और अपनी इसी क्वालिटी की वजह से लाइफ में अच्छी प्रोग्रेस कर पाने में कामयाब रहते हैं। अगर हम बात करें इनकी इंडेक्स यानी कि बृहस्पति फिंगर की, यह फिंगर यहाँ पर काफी अच्छी लेंथ में है और अगर हम इसको इस रिंग फिंगर से यानी कि सूर्य की फिंगर से कंपेयर करते हैं तो उससे भी थोड़ी ज्यादा लंबाई में ही यह फिंगर नजर आ रही है। इस फिंगर का अच्छी लेंथ में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के भीतर काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज रहेंगी। ऐसे व्यक्ति दूसरों को लीड करने वाले होते हैं और काफी एजुकेटेड होते हैं, और इस तरह की फिंगर होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की नॉलेज भी काफी अच्छी रहेगी। तो यहाँ पर इस फिंगर का बृहस्पति फिंगर का अच्छी लंबाई में होना इनको पॉजिटिव रिजल्ट्स देने वाला है। अगर हम इनकी सूर्य फिंगर की बात करें तो सूर्य फिंगर की लंबाई भी यहाँ पर काफी अच्छी है। बेशक यहाँ पर सूर्य फिंगर इनकी गुरु फिंगर से हल्का सा नीचे रहती नजर आ रही है, लेकिन ओवरऑल बिल्कुल स्ट्रेट फिंगर, अच्छी लेंथ में इस फिंगर का होना नेटिव को क्रिएटिव एंड आर्टिस्टिक टाइप की क्वालिटीज देता है। ऐसे नेटिव के भीतर कोई ना कोई खूबी जरूर रहती है जिनकी यह फिंगर लंबाई में हो। ऐसे नेटिव समाज में भी काफी अच्छी पहचान बना पाने में कामयाब रहते हैं जब सूर्य फिंगर स्ट्रेट हो और अच्छी लेंथ में हो। मरकरी फिंगर की बात की जाए तो मरकरी फिंगर यहाँ पर हल्की सी लो सेट हो रही है। अगर आप यहाँ से देखोगे एक लाइन तो यह कुछ इस तरह से लाइन बन रही है, तो यहाँ से मरकरी फिंगर हल्की सी लो सेट होती हुई नजर आ रही है। ओवरऑल लंबाई में कोई भी कमी नहीं है, यह फिंगर लेंथ में अच्छी है, जिस वजह से कम्युनिकेशन स्किल्स में प्रॉब्लम नहीं होती। नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स तो अच्छे रहते हैं, लेकिन लो सेट होने की वजह से थोड़ी शाई नेचर रहने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। ओवरऑल फिंगर्स काफी पॉजिटिव नजर आ रही हैं। थिकनेस अगर यहाँ पर हम देखते हैं तो काफी थिक फिंगर्स हैं, जिसकी वजह से अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना इनके भीतर रहने वाला है।
और यहाँ से अगर आप देखोगे तो फिंगर्स में बिल्कुल भी गैप्स नजर नहीं आ रहे। अगर फिंगर्स आपस में सटी हुई हों, बिल्कुल भी गैप्स इनके बीच में ना हो, तो यह दर्शाते हैं कि नेटिव की मनी मैनेजमेंट अच्छी रहती है। ऐसे व्यक्ति धन की अहमियत को समझते हैं और धन को किस तरह से इन्वेस्ट करना है, किस तरह से खर्च करना है, इन सभी बातों का पूरा ध्यान रखते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूँ तो कुछ इस तरह की एक रेखा बन रही है जिसमें इनका मरकरी माउंट लो सेट है, जबकि बाकी के सभी माउंट्स को बहुत अच्छी स्पेस मिल रही है। इस माउंट का दबना और लो सेट होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की नेचर थोड़ी सी हेजिटेशन वाली रहेगी। ऐसे व्यक्ति बड़ी जल्दी ओपन अप नहीं हो पाते, दूसरों के साथ खुल नहीं पाते, थोड़ा सा स्वभाव जो रहता है होता है वो संकोची रहता है। लेकिन यहाँ पर एक अच्छी चीज भी नजर आ रही है, इनके मरकरी माउंट के ऊपर कुछ खड़ी रेखाएं, बेशक यह रेखाएं बहुत ज्यादा लंबी नहीं है, लेकिन यहाँ पर इन रेखाओं का होना बहुत ही पॉजिटिव माना जाता है। मरकरी माउंट के ऊपर खड़ी रेखाएं मौजूद हों तो ऐसे व्यक्ति दूसरों की मदद करने वाले होते हैं। इन्हें हम हीलिंग लाइंस का नाम देते हैं। अगर यहाँ पर छह से सात खड़ी रेखाएं मौजूद हों तो नेटिव सोशल वर्कर तक बन सकता है, मेडिकल फील्ड में हो सकता है, किसी ना किसी तरह से दूसरों की हेल्प करने का काम ऐसे व्यक्ति करते हैं। यह यहाँ पर चार रेखाएं ही हैं, लेकिन यह भी इन्हें प्रभावशाली बनाएंगी। ऐसे व्यक्ति की जो बुद्धि है, बौद्धिक क्षमता है, वो काफी अच्छी रहती है और ऐसे व्यक्ति अपनी सलाह से, अपनी कंसल्टेशन से भी लोगों की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की कैपेबिलिटी रखते हैं। सूर्य माउंट की अगर हम बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सूर्य माउंट हल्का सा दब रहा है। सूर्य माउंट का वीक होना नेटिव की लाइफ में यश को कम करता है। तो यहाँ पर सूर्य फिंगर बहुत अच्छी लंबाई में है, जिस वजह से क्रिएटिविटी का लेवल तो बहुत अच्छा रहेगा, लेकिन बहुत ज्यादा यश मिलने की उम्मीद यहाँ पर नहीं की जा सकती। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक रेखा आपको नजर आएगी, इस तरह की हल्की सूर्य रेखा यहाँ पर थोड़ी सी डबल होती हुई, जो यहाँ पर इनकी हार्ट लाइन के बिल्कुल ऊपर है। हार्ट लाइन के ऊपर इस तरह की रेखा का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव को लेटर एज में चलकर लगभग 60 के बाद की एज में अच्छी पहचान सोसाइटी में इस रेखा की वजह से मिल सकती है, लेकिन यश की कमी फिर भी रहती है। ऐसे व्यक्ति दूसरों की कितनी भी हेल्प कर लें, कितनी भी मदद कर लें, बदले में कोई प्रेज या रिवार्ड इनको नहीं मिल पाता, इस चीज की कमी इनको महसूस होती है। शनि की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं शनि माउंट यहाँ पर बिल्कुल दबता हुआ नजर आएगा आपको, यहाँ से एक बिल्कुल गड्ढा बनता हुआ नजर आ रहा होगा। इस तरह का माउंट होने से नेटिव को लाइफ में काफी ज्यादा हार्डवर्क भी करना पड़ता है।
यह माउंट जितना उभरा हुआ हो, प्रोमिनेंट हो, शनि रेखा जितनी स्ट्रांग हो, उतनी कंफर्टेबल लाइफ रहती है। इसके बिल्कुल विपरीत अगर यह माउंट दब रहा है, शनि रेखा में कहीं पे ब्रेक आ रही है, शनि रेखा में आपको कोई ओवरलैपिंग नजर आ रही है, तब नेटिव को लाइफ में बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स का सामना करना पड़ता है। और कुछ ऐसा ही यहाँ पर हो रहा है। आप देख सकते हैं यह इनकी शनि रेखा जिसको हम भाग्य रेखा कहते हैं, ये रेखा भी यहाँ पर आकर रुक रही है और उसके बाद यह रेखा हल्का सा यहाँ पर इस तरह से बढ़ती हुई नजर आ रही है, वो भी ओवरलैपिंग्स के साथ, और ऊपर से यह माउंट भी दब रहा है। तो यहाँ पर लाइफ में काफी सारे ups and downs middle age में इनको देखने पड़े होंगे और आगे भी यहाँ पर बेहतरी बन रही है। आगे लगभग जो बेहतरी बन रही है वो 60 के बाद की एज से बन रही है, क्योंकि 60 के बाद की एज से यहाँ पर सूर्य रेखा और शनि रेखा दोनों एक्ट हो जा, एक्टिव हो जाएंगी और दोनों का अच्छा रिजल्ट्स यहाँ पर इन, इनको मिलेगा। बात करते हैं इनके गुरु माउंट की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका जो बृहस्पति माउंट है, गुरु माउंट है, फ्लैट नजर आ रहा है, लेकिन काफी अच्छी स्पेस इस माउंट को मिलती हुई और प्रोग्रेस लाइंस यहाँ पर पहुंच रही हैं। यहाँ से उठकर ऊपर की तरफ जाने वाली रेखाएं जो लाइफ लाइन से निकलकर ऊपर की तरफ बढ़ती हैं, इन्हें हम प्रोग्रेस लाइंस कहते हैं। ऐसी रेखाओं का हाथ पर होना बहुत अच्छा माना जाता है, बहुत शुभ माना जाता है। ऐसे नेटिव जिनके हाथ पर प्रोग्रेस लाइंस मौजूद होती हैं, लाइफ में बहुत अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब रहते हैं। चलिए आगे बात करते हैं इनकी मेजर लाइंस की। यहाँ पर आप देख सकते हैं यह इनकी हार्ट लाइन है। हार्ट लाइन बिल्कुल स्ट्रेट, लेकिन आगे चलकर यह रेखा इनके बृहस्पति माउंट तक पहुंचती हुई नजर आ रही है। बृहस्पति माउंट के बिल्कुल बॉर्डर तक पहुंचती हुई यह रेखा इंडिकेट करती है कि ऐसे नेटिव काफी लॉयल होते हैं, ऑनेस्ट होते हैं और स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं। तो यहाँ पर इस रेखा का बृहस्पति माउंट तक पहुंचना अच्छा संकेत है। और यह रेखा काफी क्लियर नजर आ रही है, ज्यादा दिक्कतें इस रेखा में नहीं है, लेकिन यह रेखा यहाँ से आकर थोड़ी सी शैलो हो रही है, जो ब्लड प्रेशर जैसी प्रॉब्लम नेटिव को दे सकती है। थोड़ी सी ब्लड की फंक्शनैलिटी को लेकर दिक्कतों का सामना इनको ओल्ड एज में चलकर करना पड़ सकता है। ओवरऑल हार्ट की लाइन में कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं है। और अगर हम इनकी लाइन ऑफ माइंड की बात करें तो आप देख सकते हैं माइंड की लाइन किस तरह से आगे चलकर एक बाइफोर्क बना रही है। इस तरह का जो वाई का चिन्ह है, जो बाइफोर्क का चिन्ह है, इसको बहुत अच्छा माना जाता है। palmistry की भाषा में इसको Writer's Fork का नाम दिया गया है। ऐसे नेटिव जिनके माइंड लाइन के अंत में इस तरह का फोर्क बनता हो, लाइफ में काफी सक्षम होते हैं, राइटिंग की एबिलिटी अच्छी हो सकती है, क्रिएटिविटी का लेवल और इमेजिनेशन ऐसे नेटिव की बहुत अच्छी रहती है। ऐसे नेटिव अगर कुछ क्रिएटिव काम लाइफ में करें तो लाइफ स्मूथ रहती है, अदरवाइज थोड़ी एंग्जाइटी, थोड़ा सा स्ट्रेस रह सकता है। इस लाइन का इस तरह से बाई फोर्क होना और एक ब्रांच का नीचे की तरफ बढ़ना, नेटिव को थोड़ी एंग्जाइटी भी देता है। लेकिन अगर ऐसा व्यक्ति कुछ भी आर्टिस्टिक काम करता है, जैसे राइटिंग है, पेंटिंग है, डिजाइनिंग है, किसी भी ऐसे काम में हो जिसमें इमेजिनेशंस का इस्तेमाल होता हो, वहां पर यह रेखा बहुत अच्छे रिजल्ट देती है और उस केस में ऐसे नेटिव लाइफ में बहुत अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब रहते हैं। ओवरऑल माइंड की लाइन अच्छी नजर आ रही है, मेमोरी इनकी काफी शार्प रहने वाली है, हल्की एंग्जाइटी की दिक्कत इनको रह सकती है क्योंकि काफी सारी रेखाएं इनके चंद्र माउंट के ऊपर भी नजर आ रही हैं। अब बात करते हैं इनके शनि की। आप देख सकते हैं यह जो एरिया है शनि का एरिया कहलाता है और यह बात करते हैं इनके वीनस की। यह जो एरिया है वीनस का एरिया कहलाता है और वीनस यानी शुक्र माउंट के ऊपर अगर बहुत ज्यादा रेखाएं हों तो नेटिव को अपनी मैरिड लाइफ में दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, पार्टनरशिप में और अपनी फैमिली लाइफ में थोड़ी अनस्टेबिलिटी ऐसे नेटिव को फेस करनी पड़ती है जब इस तरह का वीनस माउंट हो। यहाँ पर आप देख सकते हैं काफी सारी रेखाएं आपको आ, कुछ नजर आएंगी। इस तरह की रेखाओं का होना ज्यादा शुभ नहीं माना जाता। यह माउंट जितना क्लियर हो, जितना उभरा हुआ हो, उतने ज्यादा अच्छे रिजल्ट्स नेटिव को मिलते हैं। और चंद्र माउंट की अगर हम बात करें तो चंद्र माउंट के ऊपर आपको ऐसी रेखाएं नजर आएंगी जो नीचे से ऊपर की तरफ बढ़ रही हैं। ऐसी रेखाओं को हम ट्रैवल लाइंस कहते हैं। ऐसे व्यक्ति लाइफ में काफी ट्रैवल करते हैं, लंबी दूरी की यात्राएं ऐसे व्यक्ति की लाइफ में रहती है। फॉरेन ट्रैवल्स के चांसेस भी काफी ज्यादा स्ट्रांग हो जाते हैं। इस तरह की काफी सारी रेखाएं अगर मून माउंट के ऊपर मौजूद हों। लेकिन मून माउंट के ऊपर बहुत ज्यादा रेखाएं होने से भी थोड़ी सी एंग्जाइटी और स्ट्रेस व्यक्ति को रह सकता है, क्योंकि यह मून माउंट की जो मून की स्टेबिलिटी है उसको थोड़ा सा कम कर देती हैं। अब देखते हैं कि लाइफ लाइन को देख सकते हैं, लाइफ लाइन इनकी आ, कुछ ओवरलैपिंग इंडिकेट कर रही है। यहाँ से आपको एक रेखा जो बीच में आकर गैप को दर्शा रही है, लगभग यहाँ पर यह 60 के आसपास की एज में चलकर थोड़ी दिक्कत दे सकती है। यहाँ पर हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम भी ऐसे नेटिव को फेस करनी पड़ सकती है और खासतौर पर जब भी लाइफ की लाइन दोबारा से बाहर की तरफ से निकल कर आगे बढ़े, जैसे आप ये रेखा देख सकते हैं ये बिल्कुल बाहर की तरफ है। अगर कोई रेखा अंदर से आगे बढ़ती है और स्ट्रांग होती है तो वो नेटिव को इंट्रोवर्ट बना देती है, लेकिन इसके बिल्कुल विपरीत अगर यह रेखा बाहर की तरफ से आगे बढ़ती है तो यह नेटिव को और ज्यादा बोल्ड बनाती है, एक्सट्रोवर्ट बनाती है। ऐसे व्यक्ति लाइफ में और बेहतर होकर आगे बढ़ते हैं। ओवरऑल एज इनकी 80 प्लस की रहने वाली है, लेकिन मिडल एज में चलकर कुछ हेल्थ रिलेटेड दिक्कतें और 60 के आसपास की एज में चलकर भी हेल्थ से संबंधित दिक्कतों का सामना इनको करना पड़ सकता है। तो दोस्तों यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है। तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।